असलाम लेकॉम, वेलकम टू लाइवली कुकिंग, आज हम बनाएंगे हॉट एंड सौर सूप रेस्टोरान स्टाल, बहुत ही सिंपल और बहुत ही एजी रेसिपी है, इसके लिए सबसे पहले हम एक बरतन लेंगे और इसमें दो खाने की चम्मच, तेल डालकर गरम करेंगे, अगर आप चाहें तो आप इसमें मखण भी शामिल कर सकती हैं, अगर आपको मखण का टेस्ट पसंद हो, क्रश की हुई या चॉप की हुई हम इसमें लैसन शामिल करेंगे, वन टी स्पून यानि दो से तीन लैसन के जवे लेकर आप इसे कूट लें या फिर क्रश कर लें, चिकन की यखनी हम इसमें एड़ करेंगे, दो लीटर, ये सिंपल चिकन की यखनी है, इसमें कोई नमख, कोई लेसन वगरा, कुछ भी नहीं है, आधा चिकन लेकर मैंने इसे उबाल लिया था, तक्रीबन धाई लीटर इसमें मैंने पानी डाला, और ये उबल कर दो लीटर पानी रह गया, और इसे चान के मैंने इसमें शामिल कर लिया है, जो चिकन था, उसके मैंने रेशे कर लिये हैं, वो भी हम इसमें एड़ करेंगे, तक्रीबन एक कब चिकन के रेशे हमने इसमें एड़ कर लिये हैं, अब हम इसमें एक चिकन क्यूब शामिल करेंगे, एक अ हम इसमें सबजिया शामिल करेंगे, सबजियों में एक कप बारी कटी हुई गाजर शामिल करेंगे आप इसे क्यूब्स में भी कट कर सकती हैं, एक अप हम इसमें शिम्ला में शामिल करेंगे साथ ही हम इसमें काले मिश का पाउडर एड़ करेंगे टू टी स्पून चाइनी सॉल्ट वन टी स्पून या उप्शनल है अगर अवैलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकती है इसे तक्रीबन एक मिनट के लिए हम उबालेंगे बहुत ज्यादा आपने इसे उबालना नहीं है क्योंकि सबजी नरम पर जाती है तो टेस्ट में अच्छा नहीं लगता अब हम इसमें बंगोबी एड़ करेंगे बंगोबी मैंने स्टार्ट में इसलिए एड़ नहीं किया क्योंकि यह बहुत ही जल्दी पख जाने वाली सबजी है बहुत ही नरम पर जाती है तो अब हम इसमें एक कप पारी कटी हुई बंगोबी शामिल करेंगे मिक्स करेंगे और अब हम इसमें चिली सॉस शामिल करेंगे चार खाने की चम्मच या फिर एक चोथाई कप विनेगर यानिकि सफ़ेट सेरका हम इसमें शामिल करेंगे एक चोथाई कप या फिर चार बड़े खाने की चम्मच soy sauce हम इसमें शामिल करेंगे दो खाने के चमच ketchup हम इसमें शामिल करेंगे तकरीबन दो टेबल स्पून यानिकी दो खाने के चमच और इसके बाद हम इसे एक से दो मनट पकाएंगे सबजियों को हमने बहुत ज्यादा कुक नहीं करना दो मिनट के लिए हमने इसे उबाल लेना है अब हम इसमें कॉन फ्लोर शामिल करेंगे ये आठ टेबल स्पून कॉन फ्लोर है जिसे मैंने आधा कप पानी में घोल लिया था थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें शामिल करूंगी कॉन फ्लोर कमटी पर डिपैंड करता है कि आप कौन सी कमपनी का यूज़ कर रही है तो आप इसे थोड़ा थोड़ा ही करके शामिल करें जब तक कि आपकी डिजार कॉनसिस्टेंसी ना आनी शुरू हो जाए एक दम से आपने इसमें शामिल नहीं करना क्योंकि मैं आपको 8 टेबल स्पून बता रही हूँ हो सकता है जो मैं कॉन फ्लोर यूज़ कर रही हूँ तो आप बना कर थोड़ा थोड़ा करके शामिल करें जब तक कि आप देखना लें कि यह आपके डिजार कॉनसिस्टेंसी है तो यह थिक हो चुका है अब हम इसमें अंडे की सफेधी शामिल करेंगे तीन से चार अदद हम अंडे की सफेधिया लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम इस तरह इसमें अड़ करती जाएंगे बहुत ज़्यादा आपने इसे मिक्स नहीं करना हलका हलका सा चम्मत चलाते हुए आपने इसे मिक्स करती जाना है यह सूप हमारा रेडी है अब हम इसे डिश ओट करेंगे डिश ओट कर लेने के बाद आप इसे अपने मर्जी के सास के साथ सर्फ कर सकती है वैसे तो इसे किसी भी सास की ज़रूत नहीं होती क्योंकि यह खुद परफेक्टली बना हुआ होता है उमीद है आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेसिपी एची लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरी रेसिपी को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफिज